नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और आपके साथ मैं हूं गणेश। दिन की शुरुआत करते हैं कुछ ऐसी खबरों के साथ जिन्हें जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो चलिए बढ़ते हैं पहली खबर की ओर। पिछले 48 घंटे से हो रही बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त है। आपको बता दें, भारी बारिश से चंपावत जिले को नुकसान पहुंचा है, जहां कई जगहों पर सड़कें बंद है। इसके अलावा भूस्खलन और बादल फटने से कई घरों को भी नुकसान पहुंचा है। साथ ही दो लोगों की मौत की भी खबर है। बता दें, 48 घंटे से हो रही भारी बारिश के चलते टनकपुर पिथौरागढ़ एनएच पर दो दिन से आवाजाही पूरी तरह से बंद है। बारिश के चलते एनएच समेत कई सड़क मार्ग भी बंद हैं। शनिवार सुबह फिर से टनकपुर चंपावत मार्ग पर भारी मलबा आ जाने से सड़क मार्ग बाधित हो गया। टनकपुर, चंपावत और पिथौरागढ़ मार्ग पर करीब 10 जगह पर पहाड़ से मलबा आने के चलते सड़क बंद हो गई। haldwani में गौला नदी के लगातार बढ़ रहे जलस्तर के बाद प्रशासन ने gaula pul पर आवाजाही बंद कर दी है। बता दें, जिलाधिकारी वंदना सिंह ने gaula pul का निरीक्षण करते हुए एनएचएआई के अधिकारियों को सुरक्षा को देखते हुए पुल पर यातायात पूरी तरह से बंद करने के निर्देश दिए हैं। हालांकि काठगोदाम gaula pul यात्रियों के लिए खोला गया है, जबकि haldwani को गौला पार और खटीमा टनकपुर से जोड़ने वाला gaula pul खतरे की दृष्टि से बंद किया गया है। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने यौन शोषण के आरोपी लालकुआं दुग्ध उत्पादक संघ के अध्यक्ष mukesh bora की गिरफ्तारी पर रोक और एफआईआर को निरस्त करने के मामले को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई की। आपको बता दें, मामले की सुनवाई करते हुए वरिष्ठ न्यायमूर्ति मनोज कुमार तिवारी की एकल पीठ ने 17 सितंबर यानी मंगलवार तक mukesh bora की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। साथ ही उन्हें जांच में पुलिस का सहयोग करने को कहा गया है। अल्मोड़ा से सड़क हादसे से जुड़ी एक दुखद खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, लमगड़ा के पास एक वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गया। वाहन के दुर्घटनाग्रस्त होने की सूचना पाकर एसडीआरएफ की टीम तत्काल घटनास्थल के लिए रवाना हुई। बता दें, वाहन में पांच लोग सवार थे, जिनमें से तीन लोगों को घायल अवस्था में रेस्क्यू कर लिया गया, जबकि दो लोगों की खाई में गिरने से मौत हो गई। एसडीआरएफ की टीम ने कड़ी मशक्कत करते हुए खाई में से दोनों शवों को निकालकर जिला पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके बाद पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। अयोध्या स्थित श्री राम जन्मभूमि परिसर में सफाई का काम करने वाली एक दलित युवती के साथ गैंगरेप का मामला सामने आया है। आपको बता दें, पुलिस ने इस मामले में नौ आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने इस मामले के बारे में जानकारी देते हुए बताया, जांच में ये बात सामने आई है कि अलग-अलग दिन जब युवती अपने परिचित युवक से मिलने गई थी, तब उसके दोस्त और उसके साथियों ने युवती के साथ दुष्कर्म किया। वहीं अब तक पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है और अन्य की तलाश जारी है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News. धन्यवाद।